कबाब का स्वाध बिगडा तो मार दी गोली कारिगर को कबाब का पैसा मांगने पर किया खत्म कल्पटी पर दाग दी गोली कबाब कारिगर की मौके पर हुई मौत बिल्कुल सही सुना आपने एक कबाब बनाने वाले को पैसे मांगने पर गोली मार दी गई पहले तो उस कारीगर को कहा गया कि कबाब खराब है लेकिन उसके बाद भी उसे सिर्फ अपना मेहंताना मांगने पर मौत दे दी गई नमस्कार मैं हो किरन आप देख रहे हैं निउस टाइम नेशन पुरमामला बरेली के प्रेम नगर थानक शेत में मौजूद डीडी पुरम का बताया जा रहा है जानकारी के मुताबिक यहां नासिर नाम का शक्स कबाब बनाने की दुकान पर काम करता था बताया जो रहा है कि रात करीब 11 बजे इनोवा से दो लोग दुकान पर पहुँचे और चिकन रोल खाने के लिए ओर्डर किया इन दोनों ने यहाँ चिकन रोल ओर्डर किया और खाते ही चुपचप जाने लगे जानकारी के मताबिक इसी दोरान नासिर ने इन लोगों से पैसे मांगे इस पर सामने खड़े ग्राहकों ने कबाब को बेस्वाद बता दिया और पैसे देने से मना करने लगे इसी बात पर बहस शुरू हुई चश्मदीदों की माने तो बहस के दोरान ही आरोपियों ने गाली गलोज करते हुए तमंचा निकाला और सीधे नासिर की कनपटी पर चिपका कर फायर कर दिया इस मामले की तस्दीक खुद मुरुतक के भाई ने भी की है बताया जो रहा है कि मौके पर ही नासिर बेसुद होकर गिर पड़े और खुन उनके शरीर से ऐसे बह रहा था मानो पानी की धार हो मौके पर मौजूद लोगों ने पुलिस को मामले की जानकारी दी नासिर को जल्द से जल्द अस्पताल पहुँचाया गया लेकिन तब तक उस बेचारे ने दम तोड़ दिया मामले की जानकारी मिलते ही स्पी सिटी राहुल भाटी, सीयो प्रथम श्वेता यादम और प्रेम नगर इंस्पेक्टर मौके पर पहुँचे स्पी प्रभाकर चौधरी का कहना है कि हत्यारों की खोजबीन के लिए तीन टीम्स बनाई गई है वहीं जिस गारी से ये हत्यारे आये थे उसके जानकारी से पता चला है कि ये गारी उत्तरा खंड के नंबर की है जो काशीपुर में रहने वाले किसी अनुभव नाम के शक्स के नाम पर रजिस्टर्ड है पुलिस, सीसी टीवी और चश्मदीदों की निशान देही पर आरोपियों की खोजबीन भी कर रही है ये ख़बर हमारे समवाद दाता खुशीत खान राजू के साथ सनी गोस्वामी ने कवर की है आपको ये ख़बर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप ये ख़बर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें इसके अलावा अगर आप इस ख़बर से यूट्यूब के जरीए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना आप बिलकुल ना भूले अगर आप बिलकुल ना भूले